बच्चों नमस्कार, आओ करें और सीखें भाग संख्या एक सौ सैंतीस में आज हम सीखेंगे समकोण, ऋजुकोण, सम्पूर्ण कोण। बच्चों, इन प्रश्नों को हल करने से पहले हम दिशाओं के बारे में समझ लेते हैं। बच्चों, हम सभी जानते हैं दिशाएं मुख्य रूप से चार होती हैं, पूर्व, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। बच्चों, इसे हम एक उदाहरण से समझते हैं। यदि हम भारत का मानचित्र लेते हैं और उसे हम सामने की ओर रखते हैं और हम चित्रानुसार यदि भुजाओं को फैलाते हैं तो हम देखते हैं दाईं भुजा की ओर पूर्व होता है और बाईं भुजा की ओर पश्चिम होता है, और जिस तरफ हमारा सर है वह भाग उत्तर होगा और नीचे जहां पैर हैं उस तरफ का भाग दक्षिण होगा। इस प्रकार से दिशाएं ज्ञात की जाती हैं। बच्चों, अब हम इन दिशाओं को अंग्रेजी में समझते हैं। बच्चों, हम पूर्व को ईस्ट कहते हैं, पश्चिम को वेस्ट, उत्तर को नॉर्थ और दक्षिण को साउथ। अब बच्चों, हम इन दिशाओं से बनने वाले विभिन्न कोणों को समझते हैं। यदि बच्चों हम घड़ी के अनुसार उत्तर से पूर्व की ओर जाते हैं तो 90 अंश का कोण बनता है, अर्थात हम पूरे चक्कर का एक बटे चार भाग चलें तो वह 90 अंश होता है। अतः हम उत्तर से पूर्व की ओर जाएंगे तो 90 अंश का कोण हम चलेंगे, जिसे हम समकोण कहते हैं। अतः यह पूरे घूर्णन का एक बटे चार घूर्णन होगा। अब बच्चों हम उदाहरण दो को देखते हैं। यदि हम उत्तर से दक्षिण की ओर चलें, अर्थात घड़ी के पूरे आधे चक्कर चलें, अर्थात एक बटे दो भाग चलें, तो हम बारह से छः तक आधा भाग अर्थात आधा घूर्णन कर पाएंगे। अतः आधे भाग में 180 अंश का कोण बनेगा। बच्चों, इसे हम ऋजु कोण कहते हैं। अतः 180 अंश के बने कोण को हम ऋजु कोण कहते हैं। अब बच्चों हम उदाहरण तीन को लेते हैं। यदि हम घड़ी की दिशा में उत्तर से पूर्व, पूर्व से दक्षिण, दक्षिण से पश्चिम, पश्चिम से उत्तर, इस प्रकार से पूरा एक चक्कर उत्तर से उत्तर की ओर लगाएंगे तो यह एक पूरा चक्कर होगा, अर्थात पूरा चक्कर 12 बजे से 12 बजे तक। यह कहलाएगा बच्चों संपूर्ण घूर्णन। इसे हम सम्पूर्ण कोण भी कहते हैं। बच्चों अब हम प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न में एक घड़ी दिख रही है। इस घड़ी में कितने अंश का कोण बन रहा है बॉक्स में हमें लिखना है। बच्चों इस घड़ी में तीन बज रहे हैं, अतः हम चांदे से नापकर देखते हैं तो 90 अंश का कोण बन रहा है, अतः इसे हम समकोण कहते हैं। अतः हम उत्तर में समकोण लिखेंगे। अब बच्चों हम अगले प्रश्न को हल करते हैं। घड़ी की दी हुई आकृति में हमें यह बताना है कि इसमें कौन सा कोण बना है। बच्चों इस घड़ी में हमें दिख रहा है कि छह बज रहे हैं, अतः यह एक सीधी रेखा है। इससे पूर्व भी बच्चों हमने पढ़ा था कि एक सरल रेखा 180 अंश का निर्माण करती है, अतः उत्तर में ऋजु कोण आएगा। बच्चों अब हम अगले प्रश्न को हल करते हैं। इस चित्र में घड़ी में देखकर बताना है कि कितने अंश का कोण बन रहा है। तो बच्चों सबसे पहले हम यह देखते हैं कि घड़ी में कितने बज रहे हैं। तो बच्चों हमें स्पष्ट रूप से दिख रहा है कि घड़ी में 12 बज रहे हैं, अतः यह स्पष्ट हो रहा है कि घड़ी का कांटा जो है एक बार पूरी तरह से घूमकर पुनः 12 में आ गया है, अर्थात एक पूरा चक्कर लगा लिया है। अतः हम यह कह सकते हैं कि यह संपूर्ण कोण बना रहा है, अर्थात 360 अंश का कोण बना रहा है। अतः उत्तर में आएगा संपूर्ण कोण। अब बच्चों हम इस भाग के अंतिम प्रश्नों को हल करते हैं। सबसे पहले हम दिए हुए घड़ी के चित्र में समकोण बनाते हैं जो 90 अंश का होता है। इसी प्रकार से अब हम ऋजुकोण का निर्माण करते हैं जो 180 अंश का होता है, और अंत में हम संपूर्ण कोण का निर्माण करते हैं जो 360 अंश का होता है। बच्चों धन्यवाद, आज इतना ही। अगले वीडियो में हम जल्द मिलेंगे। आपसे एक अनुरोध है, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।